Hello all, welcome back to my YouTube channel Learn with Ankita. आज हम देखेंगे difference between reserve capital and capital reserve. देखने में दोनों सेम लगते हैं लेकिन दोनों का डिफरेंस काफ़ी अलग है, यानी कि दोनों का जो मतलब है वो काफ़ी अलग है। चलिए देख लेते हैं कि क्या होता है। तो मीनिंग अगर देखें तो RESERVE capital की बात की जा रही है कि it is a part of subscribed capital which is not called up. देखिए मैं आपको समझा दूं कि जब कंपनी शेयर्स इशू करती है पब्लिक को तो पब्लिक कुछ शेयर्स को सब्सक्राइब करती है, ठीक है। जितने इशू करती है ज़रूरी नहीं कि पूरे सब्सक्राइब हो, पहली बात तो ये भी, लेकिन कुछ इशू की कुछ सब्सक्राइब हो। अब सब्सक्राइब जब होता है तो उसका कुछ पेमेंट होता है जो कि शेयर होल्डर कर ले। मान लीजिए दस रुपये का शेयर है, ठीक है, दस रुपये का शेयर है और उसने जब एप्लीकेशन मनी लाई, अलॉटमेंट लाई, तो कुछ उसने पे कर दिया। फॉर से अगर हम लोग कहते हैं फाइव रुपीज़ उसने पे कर दिया, पाँच रुपये बचा। अब इस पाँच में से कुछ उसने कॉल किया, मान लीजिए उसने तीन रुपये कॉल किया, लेकिन दो रुपये अभी तक कॉल नहीं किया, ठीक है, दो रुपये कॉल नहीं किया, तो ये इस दो रुपये को कंपनी ने डिसाइड किया एक स्पेशल मीटिंग बुलवा के अपने शेयर होल्डर्स से, डायरेक्टर्स से एक स्पेशल मीटिंग बुलवा के उनसे कंसेंट लिया कि अब इस दो रुपये को हम RESERVE करना चाहते हैं कि जब हमारी कंपनी बंद होगी तब हम इस पैसे का यूज़ करेंगे, यानी कि जब हम वाइंड अप करेंगे, जब हमारी कंपनी लिक्विडेट होगी, तब हम तब हम इस पैसे का यूज़ करेंगे, हम इसे बीच में यूज़ नहीं करेंगे। तो ये जो दो रुपए के हिसाब से उसने अपनी शेयर वैल्यू को RESERVE किया वो हो गई हमारी RESERVE capital. I hope आपको क्लियर होगा। ये अनकॉल्ड capital का पार्ट होता है। ये किसका पार्ट होता है? अनकॉल्ड capital का पार्ट होता है, जो जिसे कंपनी ने डिमांड ही नहीं किया, बुलाया ही नहीं, क्लेम ही नहीं किया अपने शेयर होल्डर से। उसको जब हम RESERVE कर लेते हैं फ्यूचर के लिए कि जब हमारी कंपनी वाइंड अप होगी, लिक्विडेट होगी, तो इससे हम अपने शेयर, अपने डिबेंचर होल्डर्स, लोन्स को, क्रेडिटर्स को, जितना भी हमने हमारा जो लाइबिलिटी बनता है उसे जब हम पे आउट करेंगे, उसी से पे आउट करेंगे, तो वो RESERVE capital के अमाउंट से किया जाता है। I hope आपको RESERVE capital क्लियर होगा, ठीक है। It is a part of subscribed capital which is not called up, जिसे अभी तक बुलाया ही नहीं गया है कंपनी द्वारा, जिसे अभी तक क्लेम ही नहीं किया गया, शेयर होल्डर से डिमांड ही नहीं की गई कि आप उसे पे करिए, और हम उसको सोच लेते हैं, हम उसे RESERVE कर लेते हैं फ्यूचर के लिए कि जब हमारी कंपनी वाइंड अप होगी तब हम उसे यूज़ करेंगे, हमारे जितने भी लोन्स हैं, लाइबिलिटीज़ है, डिबेंचर्स होल्डर्स है, क्रेडिटर्स है, उनको पे करेंगे और तब हम वाइंड अप करेंगे, तो वो उस टाइम पर यूज़ किया जाता है। I hope आपको RESERVE capital क्लियर होगा। Capital reserve क्या है? It is the part of capital profit created for a capital expenditure not free to distribute as dividend. बोला capital reserve क्या होता है कि जब हम अपनी जब हमें हमें कोई capital प्रॉफिट होता है, capital प्रॉफिट क्या होता है? capital यानी कि फिक्स्ड फिक्स्ड असेट पे जो प्रॉफिट होता है वो capital प्रॉफिट होता है। जैसे कि हमने कोई प्लांट एंड मशीनरी की हमारी आज की वैल्यू है दस हज़ार, लेकिन हम मार्केट में गए और हमें उसका बारह हज़ार मिल गया, यानी कि जो दो हज़ार है वो हमने एक्सपेक्ट नहीं किया था, लेकिन उस मशीनरी, उस प्लांट मशीनरी पे हमें दो हज़ार का ऊपर से सरप्लस अमाउंट मिला, तो वो capital प्रॉफिट हो गई। तो वही प्रॉफ उसी प्रॉफिट को एक्यूमुलेट करके रखा जाता है capital reserve में। उस प्रॉफिट को कहाँ डाला जाता है? capital reserve में, ताकि बाद में कोई भी capital एक्सपेंडिचर कंपनी को करना हो तो उसके ऊपर एक साथ बर्डन ना पड़े, उसके पास कुछ एक्यूमुलेटेड अमाउंट हो, तो वो कहाँ डाला जाता है, capital reserve में। इसी के साथ साथ ज़रूरी नहीं कि हमेशा आपको सरप्लस हो, कभी आपको लॉस भी हो सकता है। कभी आपने दस हज़ार का एस्टिमेट लेके चला हो लेकिन आपको आठ ही हज़ार रुपये मिला हो, तो इसमें दो हज़ार का आपको capital लॉस भी हो सकता है। तो capital reserve कभी माइनस में भी होता है, कभी प्रॉफिट में भी होता है। तो capital reserve में क्या जाता है हमारा capital, इसमें बोला जा रहा है कि capital प्रॉफिट के थ्रू जो अमाउंट आता है वो capital reserve में डाला जाता है। capital प्रॉफिट का अमाउंट कहाँ से आता है, जब हम कोई फिक्स असेट बेचते हैं उस पर कोई सरप्लस अमाउंट हमें मिलता है तो वो capital प्रॉफिट होता है जो कि capital reserve में जाता है। I hope आपको क्लियर होगा RESERVE capital capital reserve का मीनिंग। अब चलिए चलिए देख लेते हैं नेचर क्या होता है। RESERVE capital ऑप्शनल होता है, ठीक है, ज़रूरी नहीं कि इसे बनाया जाए, ठीक है। RESERVE capital ज़रूरी नहीं कि आप रखेंगे, मान लीजिए कोई कंपनी बहुत अच्छी है, उसका गुडविल बहुत अच्छा है, साउंडली वर्क कर रहा है, तो वो अपनी अनकॉल्ड capital को कुछ भी reserve रखने का लाइक वो पर्पस नहीं समझता है, तो ये ऑप्शनल होता है। ये बिल्कुल कंपनी पर डिपेंड करता है कि वो कितना सिक्योर चलना चाहता है, कितना नहीं चलना चाहता, ये टोटली कंपनी पर डिपेंडेंट होता है, वो कंपनी डिसाइड करती है। लेकिन जो reserve capital reserve होता है ये ऑप्शनल नहीं है, इसे बनाना मैंडेटरी होता है। ये एक अप्रोप्रिएट तरीका है, एक सही तरीका है कंपनी को कि उसके ऊपर एक साथ बर्डन ना बने, तो वो कुछ जो capital प्रॉफिट है उसे एक्यूमुलेट करके रखे और बाद में जब कोई capital एक्सपेंडिचर बड़ा उसके पास आता है तो उससे उससे कॉम्पनसेट कर ले, उससे उस वो लाइक सिक्योर रहे आगे के खर्चे के लिए। Now accounting policy and resolution, इसमें जो RESERVE capital है इसमें स्पेशल रेजोल्यूशन पास किया जाता है एनुअल जनरल मीटिंग में, जहाँ पे सारे शेयर होल्डर्स डायरेक्टर्स का कंसेंट लिया जाता है कि वो अपना कुछ अनकॉल्ड capital का कुछ हिस्सा reserve करना चाहते हैं, जो कि वो सिर्फ वाइंड अप के वाइंडिंग अप के दौरान या फिर लिक्विडेशन के दौरान ही यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे स्पेशल रेजोल्यूशन की ज़रूरत पड़ती है, जबकि capital reserve में कोई भी स्पेशल रेजोल्यूशन, कोई भी पॉलिसी की ज़रूरत नहीं पड़ती है। नाउ अब हम लोग देख लें RESERve capital में treatment in financial statements, it is not disclose in the financial statement. देखिए ये तो अनकॉल्ड capital का पार्ट है, यहाँ पे भी कॉल ही नहीं किया गया तो हम इसे डिस्क्लोज कैसे करेंगे फाइनेंशियल स्टेटमेंट में। तो ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट में डिस्क्लोज नहीं होती है। क्या नहीं होती? RESERVE capital. अभी हमने कॉल ही नहीं किया है, लाइबिलिटी अराइज हुई नहीं है, तो हम उसे कैसे शो करेंगे अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट में, इसलिए RESERVE capital शो नहीं होती है। जबकि capital reserve शो होती है बैलेंस शीट के रिजर्व एंड सरप्लस हेड में capital reserve शो होती है। Now creation, it is an uncalled capital, ये अनकॉल्ड capital से क्रिएट होती है क्योंकि अनकॉल्ड capital का ही कुछ पार्ट होता है जो कि कॉल ही नहीं होगा बाद में, तो वो क्या हो गया, अनकॉल्ड capital का एक पार्ट हो गया। और ये कहाँ से निकलता है, ये क्रिएट होता है capital प्रॉफिट से। जब कंपनी कोई असेट बेचती है, उससे कोई उसको प्रॉफिट होता है, तब ये अराइज होता है, तब ये क्रिएट होता है capital reserve. अब ये पैसा वो कैसे यूज़ कर सकती है, बाद में उसे कोई मशीनरी प्लांट खरीदना है, capital एक्सपेंडिचर करना है तब कर ले। एडवर्टीजमेंट का ऐसा खर्चा होता है जो हर साल चलता रहता है, उसको राइट ऑफ करने के लिए यूज़ कर सकती है। तो कई तरीके से वो capital प्रॉफिट का पैसा जो कि capital reserve में ट्रांसफ़र की है वो यूज़ कर सकता है। इसे बना। नेक्स्ट पॉइंट है writing off capital losses. Reserve capital में क्या होता है, it can not be use to write off the capital loss. ये देखिए जिस पर्पस के लिए बना है RESERVE capital को, पहली बात तो आप बीच में भी यूज़ नहीं कर सकते। आपने वाइंड अप, वाइंडिंग अप के लिए वो पैसा रखा है, लिक्विडेशन के लिए पैसा रखा है, उस टाइम पे क्रेडिटर्स को पे करने के लिए रखा है, तो वो उस टाइम पे उसी पर्पस के लिए यूज़ होगा। आप उसको बीच में भी यूज़ नहीं कर सकते और ना किसी और पर्पस के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो capital लॉस को इसमें राइट ऑफ नहीं किया जा सकता। और ये तो बना ही है capital लॉस को राइट ऑफ करने के लिए। आपको कभी capital प्रॉफिट हो सकता है तो कभी capital लॉस हो सकता है, तो उस capital लॉस को कंपनसेट करने के लिए, राइट ऑफ करने के लिए capital प्रॉफिट का यूज़ किया जा सकता है। यहाँ पे यूटिलाइजेशन कैसे यूज़ किया जाता है, use to pay liabilities at the time of winding up. हम इसका मीनिंग ही यही था कि वाइंडिंग अप के दौरान लाइबिलिटीज़ को पे करने के लिए RESERVE capital का यूज़ किया जाता है, तभी के लिए ये रखा ही जाता है। और capital reserve में क्या है, it is it use to write off fictitious assets और capital लॉसेस। वही बात है, capital लॉस को राइट ऑफ करने के लिए, फिक्टिशियस असेट्स को राइट ऑफ करने के लिए, बाद में बिजनेस एक्सपैंड करने के लिए, कोई फिक्स असेट खरीदने के लिए, सब इन सब के लिए capital प्रॉफिट एक्यूमुलेट करके रखा जाता है, जो कि capital reserve में शो किया जाता है। तो I hope आपको क्लियर होगा ये difference between reserve capital and capital reserve. अगर आपको और भी कोई डिफरेंस चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हैं। आपको वीडियो कैसी लगती है तो वो भी आप मुझे बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में। Thank you so much.